तो दोस्तों, आज मैं शेयर कर रही हूँ पालक बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी।
इसमें आपको कुछ पीसना नहीं है, कम मसालों में भी ये सब्जी बहुत ही टेस्टी झटपट बनकर तैयार हो जाती है।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पालक हमने 300 ग्राम ली है, पत्ते पत्ते ही लिए हैं। दो तीन बार धुलने के बाद इनको हमने बारीक काट लिया है।
अब पालक बेसन की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हमने दो टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है। इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे और पाँच से छः बारीक कटा हुआ लहसुन। जीरा और लहसुन हल्का भुन गया है तो हम इसमें प्याज डाल देंगे। एक प्याज को हमने बारीक काट कर ली है, साथ में हमने दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली है। अब प्याज और हरी मिर्च को हल्का सा भून लेंगे सॉफ्ट होने तक। तो देखिए एक मिनट तक मैंने इनको भून लिया है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा कप फ्रेश मटर।
ऑप्शनल है, हो तो ज़रूर डालिएगा, इससे सब्जी का टेस्ट अच्छा आता है और बच्चे भी सब्जी को बहुत पसंद से खाते हैं। अब मटर को एक से दो मिनट तक भून लेना है, इससे मटर का कलर ग्रीन रहेगा। और अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। दो टमाटरों के बीज निकालकर इनको हमने बारीक काट कर ली है। इसी के साथ हमने इसमें एक चम्मच नमक डाल दिया है, इससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इनको हम कवर करके दो मिनट तक पका लेते हैं। दो से तीन मिनट बाद देखिए टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हैं, आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ली है। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। मसाले जितनी अच्छी तरह से भुने रहेंगे ना, सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो देखिए मसालों से ऑयल सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसमें बारीक कटा हुआ पालक डाल देंगे। पालक बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं, तो इनको हमें देर तक पकाना नहीं है। दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर हम इनको पका लेंगे। पालक ग्रीन रहे तो इनको बिना ढके ही पकाइएगा। तो देखिए पालक सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे बेसन। यहाँ पर मैंने चार चम्मच भुना हुआ बेसन लिया है। कच्चे बेसन को मैंने पहले तवे पर भून लिया है। भुने हुए बेसन को पालक में अच्छे से मिला लेंगे। बेसन डालने के बाद सब्जी थोड़ी थिक हो जाती है, तो हम इसमें तीन से चार टेबल स्पून पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे।
बेसन से पालक और मसाले अलग-अलग नहीं होते हैं और सब्जी बहुत टेस्टी लगती है। अब हम इसे ढककर दो से तीन मिनट तक पका लेंगे।
और दो मिनट पकाने के बाद देखिए ये हमारी लाजवाब पालक बेसन की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी लगती है ये पालक बेसन मटर की सब्जी। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। एकदम यूनिक रेसिपी है। एक बार इस तरह से पालक बेसन की सब्जी बना लेंगे ना तो बच्चे से बड़े सभी बार-बार इस सब्जी बनाने की डिमांड करेंगे। और जो लोग पालक खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी इसे बहुत पसंद से खाएंगे। तो दोस्तों ट्राई करिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। और पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।